तुम्हारी क्या औकात कि तुम मुझे बर्बाद करो। अस्सलाम वालेकुम, हाय गाइस, कैसे हो सब लोग। तो फ्रेंड्स, अगर आप भी Alight Motion में ब्लैक स्क्रीन में टेक्स्ट एनिमेशन करना चाहते हैं तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना और वीडियो को स्किप बिल्कुल ही मत करना। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहले आपको Alight Motion ओपन कर लेना है और उसके बाद आप कोई भी रेशियो चूज़ कर लें। I think आपके लिए nine by sixteen ratio perfect रहेगा। और उसके बाद आपको एक कलर भी चूज़ करना है। पहले आपका लाइट ग्रे होगा तो आप वहाँ से ब्लैक कर लें। फिर आपको इस प्लस को लगाना है। उसके बाद आपको मीडिया में आके आपको कोई भी वीडियो को सिलेक्ट करना है। तुम्हारी क्या औकात कि तुम मुझे बर्बाद करो। और वीडियो को एक बार टैप करके आप इसको एक्सट्रैक्ट ऑडियो में कर लें और जो वीडियो वाला है आप उसको डिलीट कर दें। अब देखिए मेरी वीडियो ऑडियो में हो गई है।
तुम्हारी क्या औकात।
और फिर आपने सेकंड्स के ऊपर टैप करके वहाँ एक लाइन कर देनी ताकि आपको पता चल सके कि कौन सा जुमला मेरा कहाँ तक है। इसी तरह मैंने सारे जुमलों को अलग अलग स्प्लिट कर दिया है। तो आप इसी तरह अपने हर सेंटेंस को स्प्लिट कर लें ताकि आपको पता चल सके कि मेरा जुमला कहाँ तक है और मुझे कहाँ तक टेक्स्ट करना है। तो आप देख सकते हैं मैंने जुमलों के हिसाब से एकदम परफेक्ट स्प्लिट किया है।
तुम्हारी क्या औकात कि तुम मुझे बर्बाद करो। वो अलग बात है हमने बनना संवरना छोड़ दिया।
तो फाइनली अब मैंने पोइट्री के हर हिस्से को अलग अलग स्प्लिट कर लिया है। अब यहाँ से आपको अपनी पोइट्री टेक्स्ट करनी है। अब जो आपके वर्ड हैं आप वो टाइप कर लें और उसके बाद आपको ऊपर कलर का ऑप्शन दिख रहा होगा तो आप वहाँ से कोई भी कलर यूज़ कर लें। फॉर एग्जांपल मैं अभी वाइट कलर यूज़ कर रहा हूँ और साइड में फ़ॉन्ट्स का साइज़ भी है। फॉर एग्जांपल मैं अभी ट्वेंटी फोर पे इसका साइज़ रख रहा हूँ। आप चाहे तो इंक्रीज़ और डिक्रीज़ कर सकते हैं और आप अपने टेक्स्ट का फ़ॉन्ट्स भी चेंज कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल आप यहाँ से कोई भी चूज़ कर लें और यहाँ से आप इसको टिक कर लें और उसके बाद आपको आना है बॉर्डर शेडो में। आप यहाँ से इसका कलर वाइट कर लें और इसको आप ऑन कर लें ताकि आपके फ़ॉन्ट्स का कलर कुछ डार्क हो सके। और उसके बाद आपको जाना है मूव ट्रांसफॉर्म में और यहाँ से आप अपने टेक्स्ट को कुछ जूम कर लें ताकि आपके टेक्स्ट का कुछ साइज़ इंक्रीज़ हो सके। फॉर एग्ज़ाम्पल अभी मैं स्टार्टिंग में इसको सेवन हंड्रेड पे रख रहा हूँ। आप चाहें तो और कम भी रख सकते हैं। सेवन हंड्रेड पे करके आपको यहाँ इस प्लस वाले ऑप्शन को लगा देना है और फिर से आपको थोड़ा आगे आना है और फिर से आपको प्लस वाले ऑप्शन को लगा के वहाँ से आपको और ज़्यादा कुछ जूम कर लेना है। फॉर एग्ज़ाम्पल आप एट हंड्रेड थर्टी या एट हंड्रेड फिफ्टी पे भी रख सकते हैं। अब देख सकते हैं फाइनली मेरा फ़ॉन्ट ऐसे कुछ बन चुका है कि स्टार्टिंग में लिटिल है और आगे आके मेरा जूम हो रहा है। और लास्ट में भी आपको इसी तरह करना है। वहाँ पे आप प्लस का ऑप्शन लगा लें और जो आपने स्टार्टिंग में सेवन हंड्रेड किया था तो आप इसको भी सेवन हंड्रेड पे कर लें ताकि लास्ट में भी आपका फिर से आपका फ़ॉन्ट कुछ लिटिल हो जाए। और सेकंड लास्ट में आपको फिर से प्लस का ऑप्शन लगा देना है और अब वहाँ पे उसका साइज़ जो आपने पहले किया था आठ सौ तीस, आप वहाँ पे भी वही साइज़ कर लें ताकि आपका सेंटर वाला हिस्सा एकदम परफेक्ट रहे और स्टार्टिंग में और लास्ट में जूम होता रहे। अब आप देख सकते हैं फाइनली मेरा स्टार्टिंग में भी ऐसे बन चुका है और लास्ट वाला हिस्सा भी।
तो उसके बाद आपको इफ़ेक्ट यूज़ करने हैं। तो आप यहाँ पे ऐड इफ़ेक्ट में आ जाएं और यहाँ पे सर्च कर लें वेव। सिर्फ आपको एक बार मेहनत करनी है, उसके बाद सिर्फ कॉपी और पेस्ट वाला वर्क है। तो आप यहाँ से वेव को ऐड कर लें और यहाँ पे आप एक प्लस का ऑप्शन लगा लें और आगे आ जाएं और लास्ट में भी आपको एक प्लस का ऑप्शन लगाना है और वहाँ पे आप फेज़ को वन पे लेकर आ जाएं। फेज़ को आप वन पे कर दें परफेक्ट। और जो स्पेसिंग है, स्पेसिंग को आपको लाना है सिक्स पे। स्पेसिंग को आप सिक्स पे लेके आ जाएं और जो मैग्नीट्यूड है उसको आप ले आएँ ज़ीरो पॉइंट फाइव। अब फाइनली मेरा एक इफ़ेक्ट वेव वाला एकदम परफेक्ट हो गया है, अब आप देख सकते हैं। तो अब मैं दूसरा इफ़ेक्ट ऐड करूँगा। तो आप फिर से इफ़ेक्ट्स में आ जाएं और ऐड इफ़ेक्ट्स में आ जाएं और वहाँ पे आप सर्च कर लें एक्सपोजर गामा। तो यहाँ पे आ गया एक्सपोजर गामा। तो आप यहाँ से इसको ऐड कर लें। ऐड करके आप इसको ओपन कर लें और यहाँ पे आप इसको एक्सपोजर को आप फुल कर दें, टू पे कर दें। अब देखिए मेरा टू पे आ गया। तो आप फिर से बैक आ जाएं और आप ऐड इफेक्ट में आ जाएं और फिर से आप सर्च कर लें ब्लर को। तो नीचे एक इफेक्ट आ जाएगा गॉशन ब्लर, आप उसको ऐड कर लें। ऐड करके अब आपको गॉशन ब्लर ऐसे करना है, जो स्टार्टिंग वाला पार्ट है आप उस पर प्लस का ऑप्शन लगा के आप उस पर आप गॉशन ब्लर लगा लें और फिर से आपको थोड़ा आगे आना है, फिर से आप प्लस लगा लें और आगे वाले पार्ट पे आप गॉशन ब्लर ज़ीरो कर लें ताकि आपका स्टार्टिंग में गॉशन ब्लर होना चाहिए। और जो एंड वाला पार्ट है आप वहाँ पे भी प्लस का ऑप्शन लगा के वहाँ पे आप अपना ब्लर को इंक्रीज़ कर सकते हैं। मतलब स्टार्टिंग वाले पार्ट में और आखिरी लास्ट वाले पार्ट में ब्लर होना ज़रूरी है। तो आप फिर से आ जाएं ऐड इफेक्ट में और वहाँ पे आप सर्च कर लें एक्सपोजर गामा। तो सेम ही तरीके से आप वहाँ से एक्सपोजर गामा को ऐड कर लें और आप एक्सपोजर को टू पे कर दें। अब एक्सपोजर गामा डिपेंड करता है ब्लर पे, जितना आपका ज़्यादा ब्लर होगा उतना ही आपका गामा इंक्रीज़ होगा। अब आप एक बार बैक आ जाएं और आप ब्लर को ओपन कर लें। अब आप जितना ब्लर इंक्रीज़ करेंगे उतना ही आपका एक्सपोजर गामा इंक्रीज़ होगा। अब वो आप पे डिपेंड करता है कि आप कितना ब्लर करना चाहते हैं। फॉर एग्जांपल मैं अभी इसको हंड्रेड पे कर रहा हूँ, तो आप देख सकते हैं मेरा इतना ब्लर हो रहा है। और लास्ट वाले प्लस के ऑप्शन में आके आपको वहाँ से भी अपना ब्लर इंक्रीज़ करना है। अब वो आप पे डिपेंड करता है कि आप कितना ब्लर कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स फाइनली अब मेरे तीनों इफेक्ट इस सेंटेंस में लग गए हैं। अब आगे वाला प्रोसेस ये है कि आपको सिर्फ कॉपी करना है और पेस्ट करना है। अब आपकी सारी एडिटिंग हो गई, सिर्फ आपको कॉपी और पेस्ट वाला वर्क करना है। तो आप पहले इसको कॉपी कर लें, कॉपी लेयर कर लें। अब आप इसको यहाँ से स्प्लिट कर लें जहाँ तक आपका पहला सेंटेंस था पोइट्री वाला। तो यहाँ से मैं इसको ट्रिम कर रहा हूँ और आपको थोड़ा स्क्रीन को आगे करके आपको यहाँ पे वो कॉपी लेयर वाला आपको पेस्ट करना है। यहाँ पे आप पेस्ट लेयर कर लें। अब यहाँ से आपको सिर्फ इसके अल्फ़ाबेट चेंज कर रहे हैं और आपकी जो इफ़ेक्ट्स वगैरह थे वो आपके सेम ही रहेंगे।
बस आगे वाला प्रोसेस सिर्फ कॉपी और पेस्ट वाला है, लेकिन जो इमोजी हैं वो आपको फिर से अलग एडिट करने पड़ेंगे। तो आप यहाँ से इसको भी ट्रिम कर लें, जहाँ तक ये लाइन है पोइट्री वाली, इसको आप यहाँ से ट्रिम कर लें। आप फिर से आपको थोड़ा आगे आगे आपको फिर से आपको पेस्ट करना है और यहाँ से आप इसकी अल्फ़ाबेट चेंज कर लें। आगे वाला प्रोसेस बिल्कुल आसान है, सिर्फ आपको कॉपी और पेस्ट करना है। लेकिन जो आप इमोजी के लिए बनाएंगे सेंटेंस वो आपको अगेन एडिट करना पड़ेगा, because उसके कलर और इसके कलर में चेंजिंग है। तो पहले हम ये एडिट कर लेते हैं, फिर मैं आपको बताऊंगा कि इमोजी कैसे एडिट करना है। तो अब ये जो मैंने टेक्स्ट किया है तो आप इसको यहाँ से ट्रिम कर लें, एक बार बैक आ जाए और आप यहाँ से इसको ट्रिम कर लें। ट्रिम करके आपको फिर से थोड़ा आगे आना है और आप यहाँ पे पेस्ट कर दें उस लेयर को। लेयर को पेस्ट करके सिर्फ आपको उसके अल्फ़ाबेट चेंज करने हैं। सेम ही तरीके से आप कुछ भी टाइप कर लें और फिर से इसको भी यहाँ से ट्रिम कर लेना है। ये एडिटिंग बिल्कुल ईजी है, सिर्फ आपको एक बार ये बात समझ आ जाए, सिर्फ आपको एक बार एडिट करना है, उसके बाद आगे सिर्फ कॉपी और पेस्ट वाला वर्क है, बिल्कुल भी आसान है। और अगर आपके Alight Motion में वाटर मार्क आ रहा है तो मैं आपको वो भी तरीका बताऊंगा कि हम वाटर मार्क रिमूव कैसे करें Alight Motion का। तो फाइनली अब मैंने सारे सेंटेंस टेक्स्ट कर लिए। अब ये जो लास्ट वाला है मैं इसको टेक्स्ट कर रहा हूँ। ये इफ़ेक्ट्स बहुत ईजी है, सिर्फ आपको एक बार समझना है कि इसको कैसे टाइप करना है और फिर आगे वाला प्रोसेस सिर्फ कॉपी और पेस्ट वाला है। तो फाइनली अब मैंने सारे एडिट कर लिए हैं। तो अब हम चलते हैं कि हमको इमोजी कैसे टेक्स्ट करना है। मैं अब इसको बिल्कुल सेंटर पे रख लूँ। इन सब को आप सेंटर पे एकदम एडजस्ट कर लें। तो अब बात करते हैं इमोजी बनाने पे। तो आपको फिर से आ जाना है टेक्स्ट में और आप कोई भी इमोजी चूज़ कर लें। फॉर एग्जांपल जैसे अब मैं ये इमोजी चूज़ कर रहा हूँ तो ऊपर ये कलर का ऑप्शन होगा, आप उसको टैप कर लें और सेकंड वाले ऑप्शन में आ जाएं और आप ये जो स्क्रॉल है आप इसको डाउन कर लें। फिर आपका जो इमोजी का कलर है वो आपका एकदम परफेक्ट आएगा। और आप इसका भी आप फ़ॉन्ट चेंज कर सकते हैं। और अब आप यहाँ पे मूव ट्रांसफॉर्म में आ जाएं और इसको भी आप इंक्रीज़ कर लें, जूम करके इसकी साइज़ इंक्रीज़ कर लें। तो इसको भी इसी तरह एडिट करना है जैसे कि हमने पहले वाले इफेक्ट एडिट किए। जैसे कि स्टार्टिंग में आपको प्लस वाला ऑप्शन लगा लेना है और आप स्टार्टिंग में इसको आठ सौ पे कर दें और आप फिर से प्लस वाला ऑप्शन लगा के आप वहाँ से इसको इंक्रीज़ कर लें ताकि स्टार्टिंग में इसकी साइज़ कुछ स्मॉल हो और आगे आते आते मतलब जूम होते होते इसकी साइज़ कुछ इंक्रीज़ हो जाए। और लास्ट में भी आपको प्लस वाला ऑप्शन लगा लेना है और वहाँ पे भी आपने इसकी साइज़ कुछ डिक्रीज़ कर देनी है ताकि स्टार्टिंग में इमोजी इंक्रीज़ होता जाए और लास्ट में फिर डिक्रीज़ होता जाए। तो आपको प्लस वाले ऑप्शन के साथ एक और प्लस वाला ऑप्शन लगाना है और वहाँ पे आप इसका जूम आठ सौ पचास पे कर दें। अब जो स्टार्टिंग में मेरा इमोजी का साइज़ है वो है एट हंड्रेड और जो सेंटर में है वो है मेरा एट हंड्रेड फिफ्टी और लास्ट पे भी मैंने एट हंड्रेड कर लिया है इसका साइज़।
अब इस इमोजी में आपको जितना आपको जूम सही लगे आप वो जूम इसमें लगा दें। तो फाइनली अब मेरा जूम एडिट हो गया है। अब इसमें फिर से आपको ऐड इफेक्ट में आके आपको वो तीनों इफेक्ट यूज़ करने हैं जो मैंने पहले एडिट किए। सबसे पहले आपको वेव वार्प वाला इफेक्ट यूज़ करना है, उसको आप ऐड कर लें और एक प्लस का ऑप्शन लगा लें और एक प्लस का ऑप्शन लास्ट में लगा लें और वहाँ पे आप फेज़ को कर दें वन पे और जो स्पेसिंग वाला ऑप्शन है आप उसको कर दें सिक्स पे और जो मैग्नीट्यूड है उसको आप ले आएँ ज़ीरो पॉइंट फाइव पे। अब आप देख सकते हैं फाइनली मेरा वेव वाला इफेक्ट ऐड हो गया है। फिर से आप आ जाएँ इफेक्ट में और आप यहाँ पे यूज़ कर लें ब्लर को, तो गाशन ब्लर वाला इफेक्ट आ जाएगा, आप उसको ऐड कर लें और गाशन ब्लर को आप ओपन कर लें और जो स्टार्टिंग वाला पार्ट है आप उसको ब्लर कर लें और थोड़ा आगे आके आपको फिर से प्लस का ऑप्शन लगाना है और आप उसको ज़ीरो कर लें और जो लास्ट वाला पार्ट है आप उसको भी ब्लर लगा दें। ब्लर आपका कुछ इस तरह होना चाहिए जैसे मतलब सेंटर में ज़ीरो हो और लास्ट में और स्टार्टिंग में आपका ब्लर होना चाहिए और सेंटर में आप ब्लर को ज़ीरो कर लें। तो आप फिर से बैक आ जाएं और दूसरे इफेक्ट को ऐड करें, इफेक्ट्स में आ जाएं और आप यहाँ पे सर्च कर लें एक्सपोजर गामा। अब आप यहाँ से इसको ऐड कर लें और आप एक्सपोजर गामा की ओपेसिटी को आप फुल कर दें। इसको आप यहाँ से आप इसको टू पे रख दें एक्सपोजर को और आपको इस तरह बताना है कि आपको ये जो स्टार्टिंग वाला पार्ट है इसका आप फुल होना चाहिए और जो आगे वाला हिस्सा है उसको आप वन पे ज़ीरो पे कर दें। अब स्टार्टिंग वाले पार्ट में एक्सपोजर गामा होना ज़रूरी है और ये जो लास्ट वाला पार्ट है आप यहाँ पे भी इसको फुल कर दें टू पे और जो इससे थोड़ा पीछे आप एक और प्लस का ऑप्शन बना लें और इसको भी आप ज़ीरो पे कर लें ताकि सेंटर वाले पार्ट में एक्सपोजर गामा ज़ीरो हो और स्टार्टिंग और लास्ट वाले पार्ट में एक्सपोजर गामा फुल होना चाहिए। अब फाइनली मेरे इस इमोजी में तीनों इफेक्ट्स ऐड हो गए हैं। अब आगे वाले पोर्शन में आपको करना बस ये है कि आपको कॉपी करना है और पेस्ट करना है। अब आप यहाँ से इसको कॉपी कर लें और मैं इसको अब यहाँ से ट्रिम कर रहा हूँ। अब स्क्रीन को थोड़ा आप आगे करके आप फिर से यहाँ पे पेस्ट कर लें और जो भी आपको इमोजी चूज़ करना है वो आप इमोजी चूज़ कर लें। फॉर एग्जांपल अब मैं ये इमोजी चूज़ कर रहा हूँ। अब फिर से आप इसको यहाँ से ट्रिम कर लें। अब आगे भी आपको इसी तरह एकदम मतलब एडिट करना है, सिर्फ आपको कॉपी वाला जो है वो आपको पेस्ट करना है और आपको सिर्फ इमोजी चेंज करना है। अब जिस तरह मैं वीडियो बना रहा हूँ आपको भी बस इसी तरह एडिट करना है, बस आपको पेस्ट करना है और ट्रिम करके फिर से आपको सिर्फ इमोजी अपना चेंज करना है और सब कुछ सेम है। अब मैं अपनी वीडियो की कुछ स्पीड बढ़ा रहा हूँ, आप समझ गए होंगे कि कैसे इमोजी और टेक्स्ट करना है। अब चलते हैं लास्ट वाले इमोजी पे कि उसको कैसे एडिट करना है। तो चलते हैं लास्ट वाले इमोजी पे, उस पर भी हम सिर्फ तीन इफेक्ट लगाएंगे और इसकी कुछ लेंथ इंक्रीज़ करनी है। तो पहले हम ये वीडियो देख लें, हमारी ये वीडियो एडिट हो गई है।
तुम्हारी क्या औकात कि तुम मुझे बर्बाद करो।
वो अलग बात है हमने बनना संवरना छोड़ दिया।
तो अब चलते हैं लास्ट वाले इमोजी में। आप प्लस के ऑप्शन को टिक करके अब आप तीन कोई भी इमोजी सिलेक्ट कर लें। उसके बाद आपको उसका कलर चेंज करना है। आप कलर वाले ऑप्शन में आके सेकंड वाले ऑप्शन के स्क्रॉल को आप डाउन कर लें और यहाँ से आप इसकी लेंथ इंक्रीज़ कर लें जहाँ तक आपका सॉन्ग है। अब आपको फिर से सेम तरीके से आपको वो तीनों इफ़ेक्ट लगाने हैं। सबसे पहले आप लगा लें वेव वाला, वेव को आप टिक कर लें। वेव को टिक करने के बाद आप एक यहाँ पे प्लस का ऑप्शन लगा लें और दूसरा ऑप्शन आप लास्ट में लगा लें। और फिर आपको फेस को करना है वन पे और जो आपका स्पेसिंग है उसको आप ले आएँ सिक्स पे और जो आपका मैग्नीट्यूड है आप उसको ले आएँ ज़ीरो पॉइंट फाइव पे। अब फाइनली मेरा वेव वाला इफ़ेक्ट इसमें ऐड हो गया है। अब आप आ जाएँ ऐड इफ़ेक्ट में और आप यहाँ पे सर्च कर लें गाशन ब्लर। तो यहाँ नीचे इफ़ेक्ट आ गया है गाशन ब्लर वाला, आप उसको ऐड कर लें। अब आप गाशन ब्लर स्टार्टिंग में लगा लें प्लस का ऑप्शन लगा के और थोड़ा आगे आगे फिर से आप प्लस का ऑप्शन लगा के उसको ज़ीरो कर लें। और जो लास्ट वाला पार्ट है आप वहाँ पे भी गाशन ब्लर लगा लें और उससे थोड़ा बैक साइड हम एक और प्लस का ऑप्शन लगा लें और आप वहाँ पे इसको ज़ीरो कर लें ताकि सेंटर में ज़ीरो हो और स्टार्टिंग और लास्ट वाले पार्ट में आपका गाशन ब्लर होना चाहिए। तो आप फिर से इफेक्ट में आ जाएं और यहाँ पे आप सर्च कर लें एक्सपोजर गामा और आप यहाँ से इसको ऐड कर लें। ऐड करके आपको अब इसको आप फुल कर दें, इसको आप टू पे कर दें। अब स्टार्टिंग में ये फुल होना चाहिए लेकिन सेंटर वाला जो हिस्सा है आप वहाँ पे एक प्लस का ऑप्शन लगा लें और इससे आप उसको आप यहाँ पे ज़ीरो कर दें। अब गाशन ब्लर मैं कुछ पार्ट्स में लगा रहा हूँ और कुछ पार्ट्स में मैं ज़ीरो कर रहा हूँ। अब जो मेरा ये लास्ट वाला इमोजी है उसमें मैं सम पार्ट्स में गाशन ब्लर डार्क कर रहा हूँ और सम पार्ट्स में मैं गाशन ब्लर लाइट कर रहा हूँ। अब वो आपकी मर्ज़ी है कि आप डार्क कर रहे हैं या लाइट कर रहे हैं।
तुम्हारी क्या औकात कि तुम मुझे बर्बाद करो, वो अलग बात है हमने बनना संवरना छोड़ दिया।
अब ये लास्ट वाले इमोजी को जूम करना बाकी रह गया है, तो आप मूव ट्रांसफॉर्म में आ जाएं और अब आप यहाँ से इसको कुछ जूम कर सकते हैं। स्टार्टिंग में आप प्लस का ऑप्शन लगा के इसको कुछ माइनस कर लें और आगे आके आप फिर से इसको कुछ इंक्रीज़ कर लें ताकि आपका कुछ इफेक्ट भी ऐसे बन जाए कि स्टार्टिंग में लिटिल हो और आगे आके आपका इंक्रीज़ हो जाए। अब आप देख सकते हैं फाइनली आपकी वीडियो एडिट हो गई है। अब आप इमोजी के हिसाब से इस सॉन्ग को भी यहाँ से आप ट्रिम कर लें।
तुम्हारी क्या औकात कि तुम मुझे बर्बाद करो, वो अलग बात है हमने बनना संवरना छोड़ दिया।
तो फ्रेंड्स फाइनली अब मेरी सारी वीडियो एडिट हो गई है। फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करके सब्सक्राइब ज़रूर कर देना ताकि मेरी हर एडिटिंग वाली वीडियो आप तक पहुंच सके।